नंदिता जी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, क्योंकि सूर्य ग्रहण के दिन भी ये यहाँ पर ही मौजूद थी और ऐसे में चर्चा को आगे बढ़ाते हुए इनसे मैं ये जानना चाहूंगी, क्या सिर्फ नकारात्मक प्रभाव है नंदिता जी या फिर कुछ सकारात्मक भी होगा इस ग्रहण से?
जी देखिए, जो नकारात्मक प्रभाव है वो तो रहते ही हैं, लेकिन ग्रहण में काफी कुछ सकारात्मक भी हो सकता है। इट्स अ ये खगोलीय घटना है, लेकिन ये खगोलीय जो कहते हैं ना कि आपका जत पिंडे तद ब्रह्मांड, यानी कि जहाँ पे आपका माइक्रोकॉज्म है वहीं पूरा मैक्रोकॉज्म भी बसा हुआ है। तो आपके अंदर जो बाहर खगोलीय घटना होती है उसका भी आपके अंदर असर होता है। उसको आप पॉजिटिव कैसे कर सकते हैं, सकारात्मक उसमें क्या लेके आ सकते हैं। सबसे पहले ध्यान करें। ध्यान के लिए तो बहुत ही जबरदस्त टाइम होता है। अगर मैं तंत्र विद्या की बात करूं, यानी कि मंत्र सिद्धि, यंत्र सिद्धि, किसी भी माला की सिद्धि, इस समय अगर आप करते हैं इससे बढ़िया आपको मिल नहीं सकता। इस समय दान आदि करें, इस समय दान किया हुआ मतलब लगभग एक करोड़ अधिक मात्रा में आपको उसका पुण्य फल मिलता है। सबसे अच्छी चीज है क्रिस्टल्स हो गए आपके, आपके यंत्र हो गए, उनको आप एनर्जाइज कर सकते हैं। रुद्राक्ष धारण करने के लिए ग्रहण का समय सबसे उत्तम समय होता है। इस समय आप महामृत्युंजय का मंत्र करके यथाविधि रुद्राक्ष को धारण करें। आप देखेंगे आपकी जो शारीरिक समस्याएं हैं या मानसिक समस्याएं हैं, एक balance of mind body and soul होना शुरू हो जाता है। तो एक ग्रहण के ऐसा नहीं है कि केवल आपको डर के वो बैठना चाहिए, ठीक है, डरने की अलग चीज है। जैसे हमने पिछले सूर्य ग्रहण के टाइम पे भी बोला था कि गुजरात आदि में प्रॉब्लम आएगी या फिर किसी नेता पे जानलेवा हमला होगा, स्पेशली पाकिस्तान के लिए बोला था कि पाकिस्तान में बहुत ज्यादा विद्रोह की स्थितियां बनेंगी, वैसे कुछ हमने देखा भी, लेकिन वो तो नकारात्मक रहा। सकारात्मक की तरफ ध्यान देंगे तो बहुत कुछ आप सकारात्मक कर सकते हैं। घर में आंतरिक शुद्धिकरण करिए, इनर जर्नी की तरफ आगे बढ़ने की कोशिश करिए। आप देखेंगे सिद्धि की यात्रा में आज के दिन से शुरू किया हुआ मेडिटेशन, और ये जो ग्रहण पड़ रहा है ना, ये इतने सुंदर दिन पड़ रहा है जहां पे नारायण तो जागृत हो चुके हैं और उसी के साथ साथ इस दिन कार्तिक पूर्णिमा के दिन शिव जी ने तारकासुर का वध किया था, यानी नेगेटिव एनर्जी को बिल्कुल खत्म कर दिया था। तो पॉजिटिव एनर्जी यानी कि शिव शक्ति और साथ में नारायण का ध्यान करने का उत्तम समय। और कार्तिक मास की पूर्णिमा पूरे वर्ष में बहुत ही यहाँ पे इसको इम्पोर्टेंट पूर्णिमा माना जाता है। इस दिन किए हुए कोई भी विधान आप करते हैं, जो पूजा आदि करते हैं, दान करते हैं या तर्पण भी करते हैं, क्योंकि ग्रहण है, तो आपको बहुत बहुत कई गुना इसमें फल आपको मिलना शुरू हो जाता है।
मनीषा जी भी हमारे साथ जुड़ी हुई है। मनीषा जी से जान लेते हैं, कार्तिक पूर्णिमा का दिन है मनीषा जी, गुरु पूर्णिमा का दिन है, अति सुंदर पूजा के लिए ये दिन माना जाता है। बहुत सारी अलग अलग आस्थाओं में इनका अलग अलग महत्व होता है। ऐसे में चंद्र ग्रहण का संयोग पड़ना ये आपके हिसाब से क्या मायने रखता है, और साथ ही खगोलीय घटना के लिहाज से अगर इसे देखें तो किस तरीके से ये मानव जाति और संपूर्ण सृष्टि के लिए कैसे फायदेमंद है?
देखिए, हमने दिवाली के साथ जो है वो हमने सूर्य ग्रहण देखा और अब देव दिवाली के साथ जो है वो Chandra Grahan आ रहा है। तो बेसिक अगर हम अपने देश की बात करें तो हमारे लिए दीपावली जो है एक बहुत ही प्रमुख त्योहार है।
हर्षोल्लास से हम उसे मनाते हैं और उसके साथ आ जाता है ग्रहण। अब ग्रहण के साथ क्योंकि हम इतनी सारी स्टोरीज ऑलरेडी सुनते बड़े हुए बड़े हुए हैं कि कुछ ना कुछ गड़बड़ जो है वो जरूर होने वाली है, तो वो गड़बड़ हो या ना हो, दिल में एक अलग सा डर जो है वो जरूर बैठा रहता है। पर जैसा नंदिता जी ने कहा, तो मैं थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन करना चाहूंगी कि सूर्य ग्रहण हमारे, हमारी आत्मा को, सत्ता को, गवर्नमेंट को, सरकार को जो है वो रूल करता है। वहीं चंद्रमा जो है वो हमारे मन का कारक माना गया है, जो आप पर, मुझ पर, देख रही सब ऑडियंस पर जो है वो निर्भर करता है। उसके साथ साथ चंद्रमा की हम बात करते हैं तो चंद्रमा जल को रूल करता है, तो जल जो है वो पृथ्वी पर सत्तर परसेंट, सेवेंटी परसेंट वाटर जो है वो अर्थ पर है। हमारी बॉडी में जो है वो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट हम कहते हैं कि it is made of water. तो जब जल का जो असर, जो चंद्रमा की रेज का, किरणों का जो असर है वो जब जल पर पड़ता है, इसलिए हाई टाइड लो टाइड हमें नजर आती है, तो वो हम पर क्यों नहीं पड़ेगा। इसीलिए अपनी मनोस्थिति को पॉजिटिव रखना, जितना हम खुद को पॉजिटिव रख सकते हैं ग्रहण के दौरान, उतना हमें उसका बेनिफिट होता है। जैसे कि नंदिता जी ने कहा कि ध्यान करना, तो अगर हम अपने धर्म को एक साइड पर अगर रखकर भी सोचें तो स्पिरिचुअल एंगल से, अध्यात्म की नजर से फुल मून मेडिटेशन के अपने बेनिफिट्स हैं। इनके साइंटिफिक बेनिफिट्स हैं, जो प्रोवन बेनिफिट्स हैं कि अगर आपकी मनोस्थिति अच्छी नहीं रहती तो अगर आप इस दिन से, पूर्णिमा के दिन से आप जो है वो ध्यान करना, मेडिटेशन करना शुरू करते हैं तो उसके बहुत ही अच्छे खूबसूरत रिजल्ट्स आपको मिलते हैं।